नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है GK Zone में। दोस्तों आज हम रिवाइज करने वाले हैं झारखंड राज्य निर्माण आंदोलन।
निम्नलिखित पर विचार कीजिए। पूर्वी पाकिस्तान, पश्चिमी पाकिस्तान, छोटा नागपुर संथाल परगना क्षेत्र, पश्चिम बंगाल। उपरोक्त में से किन क्षेत्रों को मिलाकर बंगे इस्लाम नामक परिसंघ बनाने का सुझाव दिया था? तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा, एक और तीन, यानी पूर्वी पाकिस्तान और छोटा नागपुर संथाल परगना क्षेत्र, इन दोनों को मिलाकर बंगे इस्लाम नामक परिसंघ बनाने का सुझाव दिया गया था। तो बिल्कुल कंफ्यूज मत होइए, पूर्वी पाकिस्तान देखिए ये बिल्कुल इजी याद करना, क्योंकि देखिए झारखंड जो है, झारखंड के पूर्व में है बंगाल, तो बंगाल का पूर्व में है बंगाल, इसलिए याद रखिए पूर्वी पाकिस्तान। आज बांग्लादेश को हम क्या बोलते हैं? पूर्वी पाकिस्तान उस समय बोलते थे, अभी ना बोलते हैं बांग्लादेश। तो ये याद रखिए कि पूर्व के दिशा में, झारखंड के पूर्व दिशा में है, इसलिए पूर्वी पाकिस्तान और छोटा नागपुर संथाल परगना क्षेत्र, इन दोनों को मिलाकर बंगे इस्लाम नामक परिसंघ बनाने का सुझाव दिया गया था। नेक्स्ट है, किस वर्ष छोटा नागपुर, झारखंड छोटा नागपुर पाकिस्तान कॉन्फ्रेंस का आयोजन किया गया था? इसका आंसर है उन्नीस सौ छियालीस सैंतालीस में। छोटा नागपुर, झारखंड छोटा नागपुर पाकिस्तान कॉन्फ्रेंस का आयोजन 1946-47 में हुआ था। तिरपन नंबर सवाल है, छोटा नागपुर, झारखंड छोटा नागपुर पाकिस्तान कॉन्फ्रेंस का आयोजन किस स्थान पर किया गया था? इसका आंसर हो जाएगा झारखंड की राजधानी रांची में। 1946 के संसदीय चुनाव में आदिवासी महासभा को कितनी सीटों पर विजय प्राप्त हुई थी? इसका आंसर होगा ऑप्शन नंबर तीन, I mean option number C, तीन सीटें, तीन सीटों पर जीत प्राप्त हुई थी। 1946 के संसदीय चुनाव में जयपाल सिंह मुंडा ने किस क्षेत्र से चुनाव लड़ा था? तो 1946 ईस्वी में जो इलेक्शन हुआ था उसमें जयपाल सिंह मुंडा ने खूंटी, खूंटी क्षेत्र से चुनाव लड़ा था। 1946 के संसदीय चुनाव में खूंटी संसदीय क्षेत्र से जयपाल सिंह मुंडा को किसने हरा दिया था? तो इसका आंसर हो जाएगा option number C, doctor Purna Chandra Mitra ने, पूर्ण चंद्र मित्र ने जयपाल सिंह मुंडा को हरा दिया था। 1946 के संसदीय चुनाव में पारित होने वाले, होने के बाद जयपाल सिंह मुंडा किसकी सहायता से संविधान सभा के सदस्य बने थे? तो ये मुस्लिम लीग की सहायता से संविधान सभा के सदस्य बने थे। किस वर्ष आदिवासी महासभा के अधिवेशन में जयपाल सिंह मुंडा ने पाकिस्तान के निर्माण का विरोध किया था? तो इसका आंसर हो जाएगा 1946 ईस्वी में। तो देखिए ये जो है मुस्लिम लीग के साथ थे जयपाल सिंह मुंडा, लेकिन जब इन्होंने देखा कि देश को बंटवारे की साजिश कर रही मुस्लिम लीग, तो ये मुस्लिम लीग से अलग हो गए और इन्होंने 1946 ईस्वी में पाकिस्तान निर्माण का विरोध किया था। नेक्स्ट है, आगे बढ़ते हैं। अल्पसंख्यकों व आदिवासियों के लिए गठित मूलाधिकार समिति की एक अधि, अ, वासी आदिवासी उप समिति में जयपाल सिंह मुंडा को सदस्य बनाया गया था। इस मूलाधिकार समिति के अध्यक्ष कौन थे? तो इसके अध्यक्ष थे सरदार वल्लभ भाई पटेल। भारत की आज़ादी के बाद आदिवासी महासभा का पहला अधिवेशन किस वर्ष आयोजित किया गया था? आंसर होगा 1948 ईस्वी में। देश की आज़ादी के बाद आदिवासी महासभा का पहला वार्षिक अधिवेशन किस स्थान पर हुआ था? इसका आंसर होगा रांची। ये हो गया 61 के बाद 62 ऊपर रह गया है। तो 62 नंबर सवाल है, देश की आज़ादी के बाद आयोजित आदिवासी महासभा के पहले वार्षिक अधिवेशन की अध्यक्षता किसने की थी? मतलब देश जब आज़ाद हो गया उसके बाद जब आदिवासी महासभा का पहला वार्षिक अधिवेशन 1948 ईस्वी में हुआ था, उस समय जो है अधिवेशन की अध्यक्षता जयपाल सिंह मुंडा ने की थी। खरसावां गोलीकांड की घटना कब हुई थी? तो खरसावां गोलीकांड की घटना 1 जनवरी 1948 ईस्वी को हुई थी। आज़ादी के बाद इस तरीके से याद रखिए, आज़ादी के बाद पहला नया साल, तो 1 जनवरी को हम न्यू ईयर मनाते हैं। 1947 में देश आज़ाद हुआ तो 1 जनवरी 1948 को यह कांड हुआ था। सरायकेला व खरसावां देसी रियासतों को किस तिथि को उड़ीसा में मिलाने की घोषणा की गई थी? इसका आंसर होगा 1 जनवरी 1948 को सरायकेला खरसावां को उड़ीसा में मिलाने के विरोध में ही ये जनसभा हुआ था, जिसमें अंधाधुंध गोलियां फायर की गई थी, जिसे हम खरसावां गोलीकांड कहते हैं। सरायकेला व खरसावां रियासत के उड़ीसा में विलय के खिलाफ इनमें से किस संगठन ने एक विशाल जनसभा का आयोजन किया था? तो इसका आयोजन किया था आदिवासी महासभा ने। सरायकेला व खरसावां रियासत के उड़ीसा में विलय के खिलाफ आदिवासी महासभा ने किस तिथि को एक विशाल जनसभा आयोजित की थी? तो इसका भी आंसर है सेम, 1 जनवरी 1948 को, क्योंकि जिस दिन सभा थी उसी दिन गोलीकांड हुआ था, इसलिए सेम आंसर है। नेक्स्ट है, सरायकेला व खरसावां रियासत के उड़ीसा में विलय के खिलाफ आदिवासी महासभा ने किस स्थान पर एक विशाल जनसभा का आयोजन किया था? तो ये आयोजन स्थल था खरसावां हाट मैदान। सरायकेला व खरसावां रियासत के उड़ीसा में विलय के विरोध में आयोजित जनसभा में इनमें से कौन सा नारा लगाया गया था? तो वो नारा था झारखंड अबुआ उड़ीसा जारी कबुआ।
सरायकेला व खरसावां रियासतों के उड़ीसा में विलय के विरोध में आयोजित जनसभा में उड़ीसा पुलिस द्वारा चलाई गई गोली में लगभग कितने लोगों की मृत्यु हुई थी? तो इसका आंसर है, ये देखिए आंसर तो वैसे हंड्रेड है, लेकिन विभिन्न स्रोतों से भिन्न भिन्न जानकारी मिलती है। जैसे कि अंग्रेजी पत्रकार में अलग अंग्रेजी अखबार में अलग है, उड़ीसा सरकार ने अलग बताया है और बिहार सरकार ने अलग बताया, और जो प्रत्यक्षवर्ती है उनके अनुसार हजारों में मृत्यु हुई थी। तो एक मिनट में देखकर आपको कंफर्म कर देती हूँ कहाँ पे किस किस स्रोत से कौन कौन सा मिला हुआ है। तो दस अंग्रेजी अखबार the statements के अनुसार जो है तीन जनवरी 1948 ईस्वी को रिपोर्ट छपी थी, जिसमें कहा गया है कि कुल 35 लोगों की मारे जाने की खबर थी, जबकि उड़ीसा सरकार का मानना है, उड़ीसा सरकार ने कहा है कि बत्तीस लोगों की मृत्यु हुई है, बिहार सरकार कहती है कि 48 लोगों की मृत्यु हुई है, जबकि प्रत्यक्षदर्शी जो है वो कहते हैं कि हजारों में लोग मरे हैं। तो ये बुक उड़ान की बुक में आंसर हंड्रेड है, इसलिए मैंने हंड्रेड बताया है। अब चलिए दोस्तों आगे बढ़ते हैं। ये इस क्वेश्चन को आप ना ऑप्शंस के थ्रू ही डील करना। आगे बढ़ते हैं, सत्तर नंबर सवाल है, सरायकेला व खरसावां रियासत के उड़ीसा के विलय के विरोध में आयोजित जनसभा में उड़ीसा पुलिस द्वारा चलाई गई गोली की घटना को किस नाम से जाना जाता है? तो इतने देर से हम अभी यही पढ़ रहे हैं, खरसावां गोली कांड। तो इसे क्या कहते हैं? खरसावां गोलीकांड। खरसावां गोलीकांड के बाद झारखंड सरकार द्वारा सरायकेला व खरसावां रियासत के उड़ीसा में मिले के प्रस्ताव को खारिज करते हुए उन्हें किस प्रांत में मिलाया गया? तो ऑब्वियसली उस समय बिहार झारखंड का हिस्सा था, तो बिहार प्रांत में ही मिलाया गया होगा। सरायकेला खरसावां देसी रियासत कितने दिनों तक उड़ीसा प्रांत के अधीन रहा था, जिसके बाद उन्हें बिहार प्रांत में मिला दिया गया? तो इसका आंसर होगा one thirty nine days, one three nine. Kharsawan गोलीकांड की घटना का प्रमुख कारण क्या था? तो इसका आंसर बहुत ही इजी है। क्यों हुआ था? क्योंकि उड़ीसा में मिले जनों के लोग जो है विरोध कर रहे थे कि उड़ीसा में खरसावां क्षेत्र को नहीं मिलाया जाए, उड़ी सरायकेला खरसावां क्षेत्र को उड़ीसा में नहीं मिलाया जाना चाहिए, ऐसा लोगों का मानना था। इसलिए उन्होंने इसकी मांग की और विरोध प्रदर्शन करना चाहा, जिसमें गोलीकांड हुआ। नेक्स्ट है, यूनाइटेड झारखंड पार्टी का गठन कब हुआ था? यूनाइटेड झारखंड पार्टी यूजेपी, मैं इसे यूजेपी बोलती हूँ। यूनाइटेड झारखंड पार्टी का गठन हुआ था 1948 में। इसका एक छोटा सा मैं बताती हूँ ट्रिक आपको। देखिए, झारखंड पार्टी की स्थापना 1950 में हुई, सबको याद रहता है। इससे पहले जो है दो साल पीछे चलिएगा तो 1948 में यूजेपी यानी यूनाइटेड झारखंड पार्टी बना है, ठीक है। यूनाइटेड झारखंड पार्टी 50 में क्या बना है? झारखंड पार्टी। और इसके तेरह साल बाद यानी कि उन्नीस साल बाद, सॉरी, इसके उन्नीस साल बाद यानी sixty nine, nineteen sixty nine में भी एक झारखंड पार्टी बनी है। और कौन सी है आगे के प्रश्न में देखेंगे। यूनाइटेड झारखंड पार्टी का गठन किसके द्वारा किया गया था? तो इसका गठन किया गया था जस्टिन रिचर्ड के द्वारा। झारखंड पार्टी का गठन कब हुआ था? 1950 में। झारखंड पार्टी के संस्थापक कौन थे? तो काफी जी है, जयपाल सिंह मुंडा। झारखंड पार्टी का गठन किस स्थान पर किया गया था? आंसर हो जाएगा जमशेदपुर। जमशेदपुर में एक और पार्टी का गठन हुआ था, क्या आप जानते हैं? नहीं जानते तो मैं बता देती हूँ, आजसू पार्टी का गठन भी जमशेदपुर में हुआ है। झारखंड पार्टी का पुराना नाम क्या है? तो झारखंड पार्टी जो है ये आदिवासी महासभा ही झारखंड पार्टी बन गई थी। तो आंसर क्या हो जाएगा? आदिवासी महासभा। झारखंड पार्टी के पहले अध्यक्ष कौन थे? आंसर होगा जयपाल सिंह मुंडा। निम्नलिखित में से किस पार्टी ने पृथक झारखंड राज्य निर्माण आंदोलन के दौरान आदिवासियों के साथ साथ गैर आदिवासियों का समर्थन भी प्राप्त किया? तो इसका आंसर होगा झारखंड पार्टी। जब आदिवासी महासभा था तो इन्होंने सोचा कि पूरे झारखंड वासियों का समर्थन प्राप्त करना है, तो इन्हें नाम बदलने का जरूरत महसूस हुआ, तब इसे झारखंड पार्टी कर दिया गया ताकि ये पूरे झारखंड क्षेत्र को प्रेजेंट रिप्रेजेंट कर सके। 82 नंबर सवाल है, झारखंड पार्टी के सदस्यों ने जुलाई 1951 में झारखंड क्षेत्र के दौरे पर आए किस राष्ट्रीय स्तर के नेता ने छोटा नागपुर संथाल परगना प्रांत के गठन हेतु सहयोग मांगा था? इसका आंसर होगा जवाहरलाल नेहरू। झारखंड पार्टी के सदस्यों ने जुलाई 1951 में झारखंड क्षेत्र के दौरे पर आए जवाहरलाल नेहरू से छोटा नागपुर संथाल परगना प्रांत के गठन हेतु सहयोग मांगा था। आगे देखते हैं, 2 जनवरी उन्नीस सौ बावन को रांची के मोहराबादी मैदान में आम चुनाव हेतु आयोजित एक जनसभा में किस राष्ट्रीय स्तर के नेता ने जनता को संबोधित करते हुए पृथक राज्य के निर्माण का विरोध किया था? इसका आंसर होगा पंडित नेहरू। पंडित नेहरू ने इसका विरोध किया था। झारखंड पार्टी ने किस वर्ष पहली बार विधानसभा चुनाव में भाग लिया था? आंसर होगा उन्नीस सौ बावन के चुनाव में जो है झारखंड पार्टी ने भाग लिया था। एटी फिफ्थ नंबर सवाल है, उन्नीस सौ बावन के बिहार विधानसभा चुनाव में झारखंड पार्टी का चुनाव चिन्ह क्या था? मुर्गा। उन्नीस सौ बावन की एकीकृत बिहार विधानसभा चुनाव में झारखंड पार्टी ने कुल कितने सीटें प्राप्त की थी? तो झारखंड पार्टी ने कुल 33 सीटें प्राप्त की थी और ये मुख्य विपक्षी दल बने थे।
एटीन नाइनटीन फिफ्टी सेवन के यानी फिफ्टी टू के पाँच साल बाद जो इलेक्शन हुआ था विधानसभा का, उसमें झारखंड पार्टी को कुल कितनी सीटें पर विजय प्राप्त हुई थी? तो इसका आंसर हो जाएगा बत्तीस। पहले जब चुनाव हुआ फिफ्टी टू में तो तैंतीस सीटें और फिफ्टी सेवन में हुआ तो बत्तीस सीटें। उन्नीस सौ बावन और संतावन में बिहार विधानसभा में झारखंड पार्टी की ओर से किस विपक्ष का नेता बनाया गया था? तो विपक्ष का नेता बनाया गया था सुशील बागे को। 1957 में जयपाल सिंह मुंडा के आग्रह पर बॉम्बे के किस पारसी ने रांची में चुनाव लड़ा था? इसका आंसर है मीनू मसानी। इन्हीं के सुझाव पर ये बॉम्बे से जो है इलेक्शन हार जा रहे थे, तब इन्होंने सजेशन दिया कि आप रांची से चुनाव लड़िए, वहां पे आप जीत जाइएगा। तो इन्होंने रांची से चुनाव लड़ा जयपाल सिंह मुंडा के आग्रह पर। उन्नीस सौ नब्बे सॉरी नब्बे नंबर सवाल है, निम्नलिखित में से किस पार्टी ने सर्वप्रथम राज्य पुनर्गठन आयोग के समक्ष पृथक झारखंड राज्य निर्माण हेतु अपनी सिफारिशें रखी थी? इसका आंसर होगा झारखंड पार्टी। राज्य पुनर्गठन आयोग की टीम झारखंड का आगमन रांची में आगमन कब हुआ? तो इनका आगमन हुआ था पांच फरवरी 1955 को, यानी पाँच दो उन्नीस सौ पचपन। इस तरीके से याद रखिए पाँच दो यानी दो बार पाँच, तो पहला यहाँ पाँच हो ही गया और फिर दो बार पाँच यहाँ लगा दीजिए, तो दो है तो दो एक ट्रिक भी है, पाँच दो पाँच पाँच दो पाँच दो पाँच पाँच, ठीक है। नेक्स्ट है, राज्य पुनर्गठन आयोग के समक्ष कितने जिलों को मिलाकर झारखंड राज्य के गठन का प्रस्ताव रखा गया था? इसका आंसर होगा सोलह राज्य, सोलह जिले, सॉरी सोलह जिलों को मिलाकर जो है झारखंड राज्य निर्माण की बात कही गई थी। और कौन कौन से कितने थे चलिए देखते हैं। राज्य पुनर्गठन आयोग के समक्ष रखे गए झारखंड राज्य के गठन हेतु प्रस्तावित जिलों में बिहार से कुल कितने जिले? तो सात जिले। बिहार से सात जिले, एमपी से दो जिले। देखिए एमपी अगर उत्तर दक्षिण इस तरीके से हम करें, नॉर्थ साउथ ईस्ट और वेस्ट, ठीक है। तो देखिए उस समय उस समय छत्तीसगढ़ राज्य था नहीं, आपको पता होगा, तो एमपी ही पड़ोसी देश हुआ करता था। तो एमपी से दो जिले, इस तरीके से याद रखिए, दो, इस साइड तीन, इस साइड चार और ऊपर में सात। तो क्या हो जाएगा, एमपी से दो जिले, बिहार से सात जिले थे। आगे देखते हैं, राज्य पुनर्गठन आयोग के समक्ष रखे गए झारखंड राज्य के गठन हेतु प्रस्तावित जिलों में उड़ीसा से कितने राज्य थे? तो मैंने कहा उड़ीसा से चार जिले।
अब आगे देखते हैं, राज्य पुनर्गठन आयोग के समक्ष रखे गए झारखंड राज्य के गठन हेतु प्रस्तावित जिलों में बंगाल के कितने जिले शामिल थे? तो बंगाल के तीन जिले शामिल थे, दो, तीन, चार और सात। राज्य पुनर्गठन आयोग के समक्ष रखे गए झारखंड राज्य के गठन हेतु प्रस्तावित जिलों में मध्य प्रदेश के कुल कितने जिले थे? तो मैंने बता ही दिया पहले ही, दो जिले। बिहार विधानसभा में सर्वप्रथम किसने एक पृथक राज्य गठन का प्रस्ताव रखा था? झारखंड राज्य गठन का प्रस्ताव रखा था। आंसर हो जाएगा सीताराम जगतराम। देखिए, बिहार विधानसभा में सबसे पहले एक पृथक झारखंड राज्य गठन का प्रस्ताव किसने रखा था? तो ये प्रस्ताव रखा था सीताराम जय जगतराम ने, सीताराम जगतराम ने। 98 नंबर सवाल है, किस तिथि को सीताराम जगतराम द्वारा बिहार विधानसभा में पहली बार पृथक झारखंड निर्माण का प्रस्ताव रखा गया था? आंसर है ऑप्शन नंबर बी, 10 फरवरी 1961। दस दो इकसठ। उन्नीस सौ इकसठ में सीताराम जगतराम द्वारा बिहार विधानसभा में प्रस्तुत अलग झारखंड राज्य निर्माण के प्रस्ताव पर क्या कार्रवाई हुई? तो क्या कार्रवाई हुई? इस पर चर्चा के बाद इसे निरस्त कर दिया गया। और आज की वीडियो का लास्ट सवाल है, सौवा नंबर सवाल, झारखंड पार्टी का विलय निम्नलिखित में से किस पार्टी में हो गया? तो झारखंड पार्टी का विलय कांग्रेस में हो गया। अब कब हुआ आप कमेंट में बताना, मैं नेक्स्ट वीडियो में बताऊंगी आपको हंड्रेड से लेकर वन एट्टी तक। तो एक सौ इक्यासी सवाल है, वन एटी नहीं वन एट्टी वन क्वेश्चन है, एटी वन प्रश्नों को हम अगले वीडियो में करेंगे। तो वीडियो अच्छा लगा तो लाइक शेयर, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thanks for watching, bye bye.